हेलो दोस्तों, आज का हमारा काम है कि हमारे पास एक कंप्लेन आई हुई है जिसको हमें देखना है, यानी कि Street light नहीं जल रही है तो हम वहाँ जाके उसको देखेंगे और क्या प्रॉब्लम है और उसको हम सही करेंगे। चलिए देखते हैं। ये हम उस पोल के पास आ गए हैं जहाँ पर Street light उनकी जल नहीं रही है, उन्होंने कंप्लेन की है। तो ये हम उस पर चढ़ के देखेंगे पोल पर क्या प्रॉब्लम है। ये हमारा सेफ्टी बेल्ट है जिसको हम पहनेंगे और अपने हिसाब से टाइट कर लेंगे। इससे क्या होता है, ये हम जब हम पोल पर चढ़ते हैं तो हमें हाथ फ्री चाहिए काम करने के लिए, फ्री हैंड चाहिए। तो ये हम बांध लेते हैं, उसके बाद हमारे दोनों हाथ फ्री हो जाते हैं जिससे हम आसानी से काम कर सकते हैं। चलिए अब पोल पर चढ़ते हैं। और मेन चीज़ सीढ़ी जब हम लगाते हैं तो पोल पर देख लेना चाहिए कोई मेन वायर या लाइन का वायर जो एंगल लगी है उस पर कहीं टच तो नहीं हो रहा, और जहां हमें काम करना कहीं वहां कोई वायर तो या करंट लगने का डर तो नहीं है। तो ये देख के फिर हम उसको चढ़ेंगे और वहाँ जाके देख भी लेंगे, सावधानी से देखना पड़ता है। और सीढ़ी जब ऊपर हम चढ़ते हैं तो सीढ़ी को बांध लेना चाहिए, अगर हम इधर उधर थोड़े होते हैं तो सीढ़ी हिले डुले ना, फिक्स बनी रहे। तो इसीलिए हम सीढ़ी को अच्छे से टाइट बांध लेंगे जिससे हमें काम करने में आसानी हो जाएगी। और थोड़ा बिल्कुल जितने ऊपर से हम काम कर सकते हैं वहाँ पर हमें उतने हिसाब से अपने को बेल्ट को बांधना है। तो हम क्या करेंगे, बेल्ट को एक सिरा लेके उसको खम्भे से घुमाएंगे एक राउंड, जिससे अच्छे से उस पर हम पूरा वेट डाल दें तो कोई प्रॉब्लम ना हो। और अपने हिसाब से जितना हमें ज़रूरत है उतना टाइट करके दोनों साइड बैलेंस कर लेंगे, जिससे हमारा वेट एक साथ एक जैसा रहे, हमें अनकंफर्टेबल महसूस ना हो। तो ये हमारा बेल्ट बन गया है और हम इसको फ्री हो गए हैं। तो अब हम इस पर आराम से काम कर सकते हैं। और ये ऊपर हमारी मेन लाइन है, जो तीन इंसुलेटर ऊपर लग, ऊपर वाले चैनल पर तीन इंसुलेटर लगे हैं, ये मेन लाइन है हमारी। ये दो इंसुलेटर नीचे जो लगे हुए हैं, इस पे एक लेफ़्ट साइड वाला न्यूट्रल पॉइंट है, ये पोल के साइड जो इंसुलेटर है ये हमारा Street light का फेस है। तो अभी हम देखते हैं इसमें वायर निकले हुए हैं, जो Street light के वहाँ से जो प्रोटेक्शन डिवाइस होती है, सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस, उससे हमारे कार्ड जो वायर थे वो डिस्कनेक्ट हो गए थे, क्योंकि ये डाली वहाँ पर पास में है तो वहाँ पर टच हुई होगी उससे, जो हवा चलने से तो वो उससे वायर निकल गए थे।
तो अभी हम इसको वायर को अच्छे से टाइट जोड़ेंगे, पहले छीलेंगे सही से और उसको साफ़ करेंगे। उसमें थोड़ा कार्बन भी आ जाता है तो वो बिल्कुल साफ़ करके और टाइट हमें हमेशा अच्छे से करना है, क्योंकि इससे ना तो स्पार्किंग होती है और ना ही ज, बहुत जल्दी कार्बन आता है, क्योंकि ये एल्युमिनियम और कॉपर के वायर का जॉइंट है तो ये उसमें कार्बन बहुत जल्दी आ जाता है और इसीलिए हमें अच्छे से जॉइंट लगाना पड़ेगा और टेप अच्छे से करना पड़ेगा, जिससे कहीं एंगल से कोई फेस टच ना हो जाए, जिससे नीचे तक करंट आ सकता है। इसलिए टेप अच्छे से लगाएं और लगाने के बाद अब हम आप टेप अच्छे से लगा देंगे। उसके बाद हम आपको चेक करके भी बताएंगे कि ये सही हुई है कि नहीं। तो हम एक वायर लेंगे जिससे हम इसको फेस मेन लाइन के फेस से Street light के फेस में देंगे तो ये हमारे लाइट ग्लो हो जाएगी। क्योंकि अगर हम सब स्टेशन में टाइमर है वहाँ से स्विच से ऑन करेंगे तो हमें टाइम लगेगा, इसलिए हम लाइन से डायरेक्ट चेक कर लेते हैं। ये हमने वायर लिया, इस वायर को खोलेंगे पहले सही से। अब क्या करेंगे, पहले एक साइड को जो एक टर्मिनल है उसका वायर का, उसको हम Street light के फेस में पहले लगा लेंगे। ये लगाने के बाद फिर हम उसको जो मेन सप्लाई है वहाँ पर तीन फेस हैं, तीन फेस में से हम किसी पे भी लगा सकते हैं। तो पहले हम साइड वाले फेस पे ही लगाते हैं। ये देखो, तो ये हमारी लाइट ग्लो हो गई है। ये वायर लगाने से पहले हमें मेन चीज़ ध्यान रखना चाहिए, जब Street light के फेस पे जो वायर लगाते हैं हम, उसको अच्छे से टाइट करके रखना चाहिए या जिससे वो निकले ना, क्योंकि अगर वो निकल के हमारी बॉडी या कहीं भी टच होता है तो हमें उससे करंट लग सकता है, क्योंकि ऊपर से फेस तो आ रहा है और नीचे कहीं भी टच होगा तो हमें करंट लग जाएगा। इसलिए हमें वो वाला अच्छे से टाइट करके रखना पड़ेगा। और जो मेन फेस है वो अपन लूज़ भी करेंगे या वो निकल भी जाएगा तो उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसमें क्या मेन फॉल्ट था अभी हम उसको बताते हैं। ये हमारी सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस है जो हमारी एलईडी में पहले लगी हुई होती है उसकी सेफ्टी के लिए। ये हमें क्या सेफ्टी प्रदान करती है, ये जो ओवर वोल्टेज ओवर करंट जो भी होती है जो इसको नहीं चाहिए जो, तो वो उससे प्रोटेक्ट करती है हमें, ना ज़्यादा देती है उसको कम होने पर भी ट्रिप कर जाती है और ज़्यादा होने पर भी ट्रिप कर देती है। इसमें क्या प्रॉब्लम थी, हमारे जो इनपुट वायर हैं, ये इनपुट वायर से जो मेन सप्लाई की लाइन से ये वायर निकल चुके थे।